पब्लिक टीवी आपकी आवाद सब्सक्राइबरा कोई ठोस कारेवाई न करते हुए पुलिस को आरोफी के साथ हमसार होने का आरोफ लगाया परीzkनों का आरोफ हैं कि जब हमने नाम नर्ज क अ económ hungry करा दिती फिर पूलिस आरोफी को गिर difता क्यों नहीं कर रही इस मुद्दे को परिजरों ने दले तेकता मंच के बैनार दले SSP को इस शिकायात पत सोपा पबन जो लड़का था हमारा सोनी का पुत्र है इनका तो उसका मडर हुआ है 15 तारीक में जो एर आपको वो फैक्ट्री से काम करने के बाद वापस घर आ रहा था और उसके साथ जो उसका ही साथी रवी था वो रवी के साथ वहां से निकला वो घर नहीं पहुचा तब जब इन्होंने ढूंडा है तो उसको जो है रात के दो बजे जो ठेकेदार था ठेकेदार रामधारी है तो रामधारी ठेकेदार ने दो बजे सूचना इनको फोन पे दी कि आपका लड़का वहाँ पड़ा है उसको उठा के ले जाईए सातियों जो है इतना बहुत नो बजे तक उसको सूचना प्राप्थ हो गई थी रामधारी को ठेकेदार को कि वह वहाँ पे मृत पड़ा है लेकिन उसने दो बजे इनको सूचना दी FIR दो दिन बाद पुलिस करती है सत्रे तारीक में तीन के दो में नेम्ड FIR है ठाना मजोला पुलिस के द्वारा कई बार कहने के उपरांथ FIR दर्ज हुई दो दिन बाद FIR दर्ज होने के बाद आज 10 दिन बीट गए परिवार हर तरीके से उनसे निवेदन कर रहा है कि जो मेंड मुलिम है और जो ठेकेदार है या जो भी अन्ने उसमें दोसी है उनको गिरफतार करो जेल वेजो लेकिन ठाना पुलिस के कान पे जू नहीं रहें रही ठाना पुलिस निस्करिया है ठाना पुलिस की भी कारवाई संदीक दे लगती है क्यों नहीं कारवाई कर रही इतने गंभीर मामले में मडर हुआ है पी-म पुलिस दोरा कराय गया है 302 की F.I.R है उसके बावजूद भी मुल्यम को ग्रफतार पुलिस नहीं कर रही हम भी मिले थाना पुलिस से हमें भी आस्वासन दिया लेकिन हमको भी मिलने कमें दो-तीन बार हम मिले है निवेदन किया है तब आस्वासन के अलावा पुलिस थाना कुछ नहीं कर रही है पुलिस छोड़ रही है ग्रफतार नहीं कर रही तो वहां हमारी मांग है कि ठाना पुलिस अभी युक्त को और संदीक्त जो है जो रमधरी है ठेकेदार उसको ग्रफतार करें सिक्र और चेल भेजाए यह हमारी मांग रही है